इकोनॉमी की अनसर्टेनिटी के बावजूद भी Property मार्केट की अगर हम बात करें वो स्काई रॉकेट पे है, अनअफोर्डेबिलिटी काफ़ी बढ़ती चली जा रही है। तो आशीष जी से आज, आज डिस्कस करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से मेजर ट्रिगर पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से Property मार्केट यहाँ से और नीचे जा सकती है। आशीष जी से ये भी डिस्कस करेंगे कि ऐसी कौन सी चार मेजर सिटीज़ हैं जहां पे Property मार्केट और ऊपर जा सकती है, ऐसी कौन-कौन से पॉइंट्स हैं या फिर रिसेशन की अनसर्टेनिटी हैं जिनकी वजह से यहाँ पे अगर हम बात करें तो Property मार्केट से दूर रहना चाहिए। तो आशीष जी, सबसे पहले तो आप बात करते हैं कि ये जो Property मार्केट अभी स्काई रॉकेट पे है, रिसेशन का माहौल है, इकोनॉमी के अंदर अनसर्टेनिटी है और इलेक्शन भी आने वाले हैं, तो उस केस के अंदर ऐसे कौन-कौन से चार मेजर ट्रिगर पॉइंट हैं, अगर मैं ट्रिगर पॉइंट की बात करूं, जहां पे Property मार्केट स्टेबिलिटी की तरफ जाएगी या फिर और नीचे जाने को मिल सकती है।
देखो विनय जी, आज एक अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे जो कि ये बताता है कि जो आपकी अर्निंग है उसके अंगे जो आप ईएमआई देते हैं और Property प्राइस जो हो चुकी है वो अफोर्डेबल भी है या नहीं है, खरीदार कहां से आएगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सी वो सिटीज हैं जहां पर अभी भी पोटेंशियल है प्राइस के ऊपर जाने का। हालांकि मुंबई, गुड़गांव की अगर हम बात करें वहां तो काफी ज्यादा ऊपर प्राइस आ चुका है और लोग मूव कर रहे हैं दूसरी सिटीज में। तो किन सिटीज की तरफ आपको रुख बनाए रखना है उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि आपको करेक्शन कब देखने को मिलेगा Property में। देखो Property के प्राइस ऊपर कब गए, क्यों गए थे, उसके लिए हमारा पार्ट वन का जो वीडियो है कि Property प्राइस में crash आपका जल्द ही आ सकता है, उसमें हमने बताया है कि किस रीजन की वजह से आपके Property प्राइस ऊपर गए हैं और क्या रीजन थे कि जिसकी वजह से एनआरआई आपको दूर जाते हुए देखने को मिलेंगे। तो उन पांच ट्रिगर की आज हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला ट्रिगर है कि 2024 में स्लो डाउन एक्सपेक्टेड है विनय जी। देखो एनआरआईज 2012 से लेके 2022 तक इंडियन Property मार्केट से दूर थे, उनके पास पैसा इकट्ठा हुआ था जो कि आपका पैसा गुड़गांव मुंबई जैसे शहर में जा रहा था। पर अभी सिस्को ने बोला है, अगर हम बात करें तो वहां पर वो 2024 में 35,000 जॉब्स का ले ऑफ करने की बात कर रहे हैं। नोकिया की बात करें तो वहां पर 11,000 जॉब के आसपास का कट का एक्सपेक्टेड है। उसके अलावा टेक कंपनीज की बात करें तो वहां पर भी ले ऑफ हो सकते हैं। और ये सारे इंडिकेशन क्या दे, दे रहे हैं कि जॉब मार्केट में कंसर्न आ सकता है 2024 में। और ये जॉब मार्केट का कंसर्न हो सकता है India में ना आए, पर आपको यूएस या यूरोपियन कंट्रीज है वहां पर जाते आते हुए देखने को मिले, और जिसकी वजह से थोड़ा सा जॉब कंसर्न जब आता है तो लोग कॉशियस हो जाते हैं, तो पैसा आपका जो इनफ्लो भी Property में आ रहा है वो रुकते हुए देखने को मिल सकता है। थर्ड क्वार्टर ऑफ 2024 की अगर मैं बात करूं, सितंबर अक्टूबर के आसपास। इसके अलावा आईएमएफ ने भी बोला है कि ग्लोबल ग्रोथ जो है वो आपको 2024 में स्लो डाउन होते हुए देखने को मिलेगी, जो कि 2.9% के आसपास रह जाएगी। और बिल्डर्स ने तो ऑलरेडी रुक कर लिया है विनय जी उसी तरह का, क्योंकि हमसे ज्यादा तो बिल्डर जानते हैं कि Property मार्केट कैसा होगा, और जब भी उनको लगता है कि आगे अग्रेसिवली वो इतने अपने फ्लैट्स या प्लॉट्स नहीं बेच पाएंगे तो अट्रैक्टिव पेमेंट प्लान भी निकालते हैं। अभी जो पेमेंट प्लान आ रहे हैं विनय जी वो 30 40 30, 10 90 और 20 80 के आते हुए देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आप 20% अभी दो, 80% पोजीशन पे देना, क्योंकि वो आपको थोड़ा लुभावने में ऑफर देना चाहते हैं। और यही एक डेंजर पॉइंट है आपका, जो मैंने बोला जॉब कट का, इकोनॉमी का स्लो डाउन होने का। और जैसे ही ये अभी तो लोग 20%, 10%, 30% पैसा देके ऐसा सोच रहे हैं कि जब भी हमारा सुपर स्ट्रक्चर की या पोजीशन के आसपास 3 से 4 साल में डिमांड आएगी तब तक हम अपना जो ये Property जिसको हम बंदर भी बोलते हैं वो बंदर मैं किसी और को दे दूंगा और यहाँ से प्रॉफिट कमा के निकल जाऊंगा। तो यही एक आपकी कॉशियस लेवल है कि जैसे ही मिड 2025 में हम एंटर करेंगे, 2025 के जून जुलाई के आसपास, हो सकता है कि अगले 3-4 महीने आपको और भी Property के प्राइस बढ़ते हुए देखने को मिले, पर जैसे ही आप 2025 में एंटर करेंगे नेक्स्ट डिमांड आएगी तो उस समय लोग बेचने के लिए सप्लाई लेके आएंगे और यहां पर आपको Property के प्राइस स्टेबल होते हुए देखने को मिलेंगे या आपको एक करेक्शन आते हुए देखने को मिल सकती है। तो ये ध्यान रखें। इसके अलावा देखो सेंट्रल बैंक ने हालांकि मना किया है कि India में ऐसा कोई ग्रोथ का कंसर्न नहीं होगा, पर आगे देखना होगा। पर India में डेट टू जीडीपी रेशियो काफी ज्यादा हो चुका है, ये वार्निंग दी है बिल्कुल वर्ल्ड बैंक ने। तो इस वार्निंग के चलते हुए ये भी लग रहा है कि गवर्नमेंट हो सकता है कि आने वाले, अभी तो इलेक्शन ईयर है जैसा आपने बोला था विनय जी, कि इलेक्शन के वजह से काफी ज्यादा अनाउंसमेंट्स हो रही हैं कि ये प्रोजेक्ट आ रहा है, इतनी सारी डेवलपमेंट होगी, पर आपको ध्यान रखना है डेट टू जीडीपी आपका कंटिन्यूस बढ़ता जा रहा है। तो हो सकता है कि 2025 में आपको सरकार की तरफ से कम खर्चा देखने को मिले, क्योंकि उनको ध्यान रखना है कि इतना ज्यादा लोन भी सेंट्रल बैंक के ऊपर ना हो। तो वो जब आपके जो नए प्रोजेक्ट्स या नई सड़कें, नया एरिया डेवलपमेंट करने की बात है, उसकी रफ्तार जब नीचे आएगी तो बिल्कुल वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि वो एरिया डेवलप नहीं है, लोग अभी तो लग्जरी के नाम से पैसा बुक कर रहे हैं, तो वहां पर लोग निकलेंगे क्योंकि डिमांड आएगी 30%, 40% की या 80% की, तो आपको सप्लाई आते हुए देखने को मिलेगी। इसके अलावा डीएलएफ ने भी बोला है, जैसा हमने पहले बात की थी, लुक्रेटिव आपके ऑप्शंस आएंगे आपके पेमेंट प्लान के, जो आने इंडिकेशन शुरू हो चुका है। दूसरा, डीएलएफ ने बोला है कि जो उनके डिमांड को देखते हुए अपने लॉन्च प्रीपोन किए हैं, क्योंकि वो भी चाहता है कि जितना माल बिकना है वो अभी बिक जाए, क्यों उसको 2026 तक के लिए वेट करना है। तो ये ध्यान रखना है आपको कि डीएलएफ ने भी ऐसा सोचा है कि अभी डिमांड अच्छी है तो अपने प्रोजेक्ट्स को जल्दी ही बेच दिया जाए। ये इंडिकेशन मुझे देखता है, हालांकि गलत होगा सही होगा आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कहाँ आपके लिए पोटेंशियल है वो भी अभी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर मैं एनसीआर रीजन की बात करूं, गुड़गांव की बात करूं, तो एचएसबीपी ने भी बोला है कि 11 नए सेक्टर डेवलप किए जाएंगे केएमपी के आसपास, तो जिसकी वजह से वहां पर भी सप्लाई आएगी, वहां पर आपके अफोर्डेबल रेंज में फ्लैट आएंगे या प्लॉट्स आएंगे, तो लोग वहां पर रुख करेंगे और एटलीस्ट पैसा बढ़ जाएगा। तो ये आ, कुछ चीजें हैं मुझे लगता है जिसकी वजह से आपको Property में 2024 के एंड आते आते थोड़ी स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी और 2025 में आपको थोड़ा करेक्शन आते हुए देखने को मिल सकता है, जैसा 2012 में भी आया था।
तो आशीष जी, ये तो बात होगी कि Property मार्केट थोड़ी सी स्टेबल या फिर करेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू जा सकती है, बट अगर मैं फॉर एग्जांपल अपनी जो इन्वेस्टमेंट है उसको सिक्योर करना चाहता हूँ तो मुझे एक तो अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स के बारे में थोड़ा सा बताएं और दूसरा ये बताएं कि ऐसी तीन से चार मेजर सिटीज़ कौन सी है जहाँ पे मैं इन्वेस्टमेंट करूँ और थोड़ा सा रिस्क कम हो और थोड़ी सी Property मार्केट और ऊपर जाए।
बिल्कुल विनय जी, हम थोड़ा सा साउथ India, नॉर्थ India और सभी India जो की सिटीज हैं उसको थोड़ा कवर करना चाहेंगे। अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स होता क्या है, वो जो मैंने पहले भी आपको थोड़ा बताया था कि जितना आपकी इनकम का पोर्शन है वो ईएमआई में जो जाएगा किसी हाउस को अफोर्ड करने के लिए, वो आपका अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स बनता है। और 50 से ऊपर जाने का मतलब है कि उस शहर में लोगों के पास इतना पैसा नहीं है और Property के प्राइस इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि अब वो अफोर्डेबल इंडेक्स से बाहर निकल चुके हैं और डेंजर लेवल पे आ चुके हैं। तो 50 से ऊपर जाने का मतलब है कि कंसर्न बन चुका है। तो मुंबई ऑलरेडी 50 से ऊपर क्रॉस कर चुकी है, तो यहाँ पर आपके मुझे लगता है कि इतने ज्यादा अप्रिशिएट हो सकता है, ना करें। अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स की अगर मैं बात करूं, एनसीआर रीजन आपको 27 पे दिख रहा है, पर यहाँ पर कंफ्यूज ना हो, यहाँ पर क्योंकि एनसीआर रीजन में नोएडा भी आता है, गुड़गांव भी आता है और कुछ छोटी सिटीज भी आती है, जैसे अगर हम बात करें भिवाड़ी की, धारवाड़ा की या सोहना, जिसको अब साउथ ऑफ गुड़गांव भी बोल रहे हैं, वो सिटी भी आती है आपकी, तो फरीदाबाद भी आपका आता है। तो जिसकी वजह से आपको एनसीआर में तो अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स 27 दिख रहा है, पर गुड़गांव का अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स भी 50 को क्रॉस कर चुका है। तो गुड़गांव और मुंबई आपके अनअफोर्डेबल हो चुके हैं और एनआरआईज को और काफी लोगों को ये बात पहले ही समझ आ चुकी है। इसी वजह से अब लोग रुख कर रहे हैं नोएडा की तरफ, पुणे की तरफ, बेंगलोर की तरफ। वहां पर आपकी डिमांड आती हुई देखने को मिल रही है Property price की, और Property price पिछले छह महीने में वहां पर ज्यादा इंक्रीज कर रहे हैं। तो इंडेक्स आपके सामने है, सबसे ज्यादा अफोर्डेबल आपको देखने को मिल रहा है वो है पुणे, कोलकाता और अहमदाबाद। तो यहाँ पर मुझे लगता है इन तीन सिटीज की मैं बात करूं तो पुणे मुझे भी अभी पोटेंशियल वहां पर दिखता है, जिस तरीके से वहां पर आईटी कंपनीज आ रही हैं, तो वहां पर मुझे लगता है कि ये अफोर्डेबल इंडेक्स आपका और इंक्रीज होगा, या Property के प्राइस आपके अगर बात करूं तो और इंक्रीज हो सकते हैं। पोटेंशियल मुझे पुणे में दिखता है। पर अगर आपको एनसीआर रीजन में कंसीडर करना है तो पुणे आपका एक सिटी होगी है विनय जी। एनसीआर रीजन की अगर मैं बात करूं तो नोएडा आपके लिए काफी अच्छा विकल्प बन सकता है, वहां पर अभी भी आपका अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स नीचे है। हालांकि पिछले तीन चार महीने में वहां पर भी प्राइस काफी ज्यादा गुड़गांव की तरह इंक्रीज कर चुके हैं। तो अगर आपके नोएडा अफोर्डेबल में नहीं आता रहा तो आप ग्रेटर नोएडा की तरफ रुख कर सकते हैं, जहां पर आपका एयरपोर्ट आ रहा है, तो वहां पर आप थोड़ा अच्छा लग्जरी फ्लैट के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि एनआरआईज भी वहां पर मूव करना शुरू हो चुके हैं। गुड़गांव में ही अगर आपको Property लेनी है तो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, रहने पर्पस की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको लेनी है तो कुछ चार या पांच अफोर्डेबल फ्लैट्स आने वाले हैं जिसमें आपको तीस लाख के आसपास का आपको टू बेडरूम फ्लैट मिल जाता है, जो कि आपको ओवर ए टाइम अच्छा रिटर्न दे सकता है। अगर आप चाहते हैं कि किस शहर में कौन सी Property आपके लिए बेटर रहेगी या अफोर्डेबल फ्लैट के लिए हमारे को कोई एक स्पेशल वीडियो लेके आना चाहिए तो उसका कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, वो स्पेशल वीडियो हम जरूर बना सकते हैं। इसके अलावा मुझे देहरादून सिटी काफी पसंद है क्योंकि वहां पर पॉल्यूशन का कंसर्न नहीं। देखो एनसीआर में एक कंसर्न और भी है, गुड़गांव में भर भर के फ्लैट तो बन रहे हैं विनय जी, बट पानी कहाँ से आएगा, सीवरेज कनेक्शन नहीं है। इसके अलावा सबसे बड़ी समस्या, पानी इतना नीचे आ चुका है, कोई आसपास नहर भी नहीं है जो नेचुरल रिसोर्सेज से आपको पानी मिल पाए, तो एक वाटर क्राइसिस आपको जरूर गुड़गांव या एनसीआर में देखने को मिल सकता है। पॉल्यूशन का कंसर्न बना हुआ है जिसकी वजह से लोग आने वाले समय में हिल स्टेशन की तरफ रुख करेंगे, तो देहरादून आपका एक कैपिटल सिटी होते हुए मुझे लगता है वहां पर आपको अच्छा एप्रिसिएशन लॉन्ग टर्म में मिलेगा। शॉर्ट टर्म में देखना है तो नोएडा, पुणे, ये दो आपकी सिटी रहेंगी जहां पर आप सोच सकते हैं। बाकी अफोर्डेबल इंडेक्स जितना आप नीचे की तरफ आएंगे उतना आपके लिए पोटेंशियल होगा आगे फ्यूचर में Property प्राइस को इंक्रीज करने के लिए। मुझे लगता है कि गुड़गांव और मुंबई अभी अनअफोर्डेबल हो चुके हैं। फिर भी अगर आपको गुड़गांव में लग्जरी फ्लैट में इन्वेस्ट करना है तो द्वारका एक्सप्रेस में हो सकता है आपको यहाँ से दस पंद्रह परसेंट का आपको अप्रिसिएशन और देखना को मिले। और गुड़गांव में मुझे कहीं ना कहीं लगता है टेन थाउजेंड एक अफोर्डेबल रेंज बन जाएगी। इससे ऊपर जाने पे थोड़ी टेंशन होगी अगर आप इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर आकर अपनी Property को, न्यू गुड़गांव की अगर मैं बात करूं या सोहना की बात करूं, सोहना से तो मुझे लगता है कि अब आपको दूरी बना लेनी चाहिए। तो ये कुछ फैक्टर रहेंगे जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आप Property में इन्वेस्ट करना चाहते हैं।